Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ बेसन और आलू से बनने वाली बहुत ही टेस्टी रेसिपी शेयर कर रही हूँ। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले हम बेसन का बैटर बनाएंगे। तो यहाँ पर एक कप बेसन लिया है। इसके बाद हम इसमें एक चौथाई कप चावल का आटा ऐड करेंगे, जिससे यह बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनेंगे। अब हम इसमें इसका टेस्ट बढ़ाने के लिए स्वादानुसार नमक, यहाँ पर मैंने हाफ टेबल स्पून नमक ऐड किया है, थोड़ा सा हल्दी लगभग चौथाई चम्मच, हाफ टेबल स्पून लाल मिर्च पाउडर और एक चौथाई चम्मच गरम मसाला ऐड कर देंगे। फिर हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करते हुए इसका एक सेमी थिक बैटर बनाकर रेडी कर लेंगे। तो यहाँ पर पानी आपको एक बार में नहीं ऐड करना है, थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करते हुए इसका बैटर तैयार करना है, जिससे कि बैटर के ज़्यादा पतले होने का डर नहीं रहेगा और बैटर जो है आपका वो परफेक्ट कंसिस्टेंसी का बनकर तैयार होगा। तो ऐसे ही लगातार चलाते हुए हम अच्छे से इसको फेंट कर तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए बैटर जो है वो पूरी तरीके से रेडी है। थोड़ा सा भी गाढ़ा लग रहा है तो इसमें दो से तीन चम्मच पानी और ऐड कर दिया है मैंने। अब इसको अच्छे से मिला लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बैटर जो है वो अच्छे से तैयार हो चुका है। अब हम इसमें लगभग one four tablespoon baking soda add करेंगे और इसे भी हल्के हाथ से अच्छे से मिला देंगे। तो ये देखिए बैटर जो है वो पूरी तरीके से रेडी है। अब हम इसे पाँच से दस मिनट के लिए सेट होने को रख देंगे। तो आपको बिल्कुल ऐसी कंसिस्टेंसी का बैटर बनाकर रेडी करना है। अब हम इसकी स्टफिंग बनाकर रेडी कर लेंगे। तो स्टफिंग के लिए यहाँ पर मैंने लगभग छः से सात मीडियम साइज़ के उबले हुए आलू लिए हैं, इन्हें अच्छे से कद्दूकस कर लिया है। इसके बाद हम इसमें वन टेबलस्पून भुना हुआ धनिया पाउडर, हाफ टेबलस्पून भुना हुआ जीरा पाउडर, हाफ टेबलस्पून सौंफ पाउडर, हाफ टेबलस्पून लाल मिर्च पाउडर, हाफ टेबलस्पून से थोड़ा सा कम गरम मसाला पाउडर, एक चौथाई चम्मच काली मिर्च powder, half tablespoon chaat masala powder, half tablespoon अमचूर पाउडर, हाफ टेबलस्पून है स्वाद अनुसार नमक, एक से दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च और दो से तीन चम्मच बारीक कटा हुआ हरा धनिया और दो से तीन चम्मच इसमें हम बारीक कटा हुआ प्याज भी ऐड कर देंगे। इसके बाद हम सभी चीज़ों को हाथ से अच्छे से मैश करते हुए मिला लेंगे, जिससे कि सारे मसाले और आलू जो हैं आपस में अच्छे से मिल जाएं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये सारे मसाले जो हैं आलू में अच्छे से मिल चुके हैं। अब हम आलू का थोड़ा सा मिश्रण लेकर हाथ पर अच्छे से रोल कर लेंगे। इसके बाद हम इसे हाथ पर हल्का सा रोल करके थोड़ा सा फ्लैट करके टिक्की जैसा शेप दे देंगे। आप चाहें तो अपने अकॉर्डिंग किसी भी शेप का बना सकते हैं, गोल, सिलेंड्रिकल, किसी भी शेप में आप इसे बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं टिक्की जो है बनकर रेडी है। तब तक हम इसे एक प्लेट में रख के साइड में रख देते हैं और ऐसे ही बाकी की सारी टिक्की बनाकर रेडी कर लेंगे, तब हम इसे फ्राई करेंगे। तो अगर आप चाहें तो ये टिक्की को ऐसे बनाकर फ्रिज में रखकर स्टोर भी कर सकते हैं, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होंगी। आप इन्हें पाँच से छः दिन तक आराम से स्टोर कर सकते हैं। अगर आप इसे ज़्यादा दिन तक स्टोर करना चाहते हैं तो इसमें प्याज ना ऐड करें, आप इसे ऐसे ही बना सकते हैं। तो यहाँ पर सारी टिक्की जो है बनकर रेडी हैं। अब हम एक टिक्की को ऐसे बैटर में डिप कर देंगे।
इसके बाद हम इसे किसी चम्मच या फोर्क की हेल्प से ऐसे बैटर में अच्छे से कवर कर लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो टिक्की है वह बैटर से अच्छे से कवर हो चुकी है। अब हम एक कढ़ाई में तेल गरम करेंगे। तो तेल अच्छे से गर्म हुआ है या नहीं है चेक करने के लिए हम उसमें थोड़ा सा बैटर डाल के देखेंगे। तो आप देख सकते हैं तुरंत जो है ऊपर आ गया है, इसका मतलब तेल जो है अच्छे से गर्म हो चुका है। हम इसे निकाल लेंगे और एक एक करके इसमें सारी टिक्की जो है वो ऐड कर देंगे। तो यहाँ पर टिक्की ऐड करते समय आपको ध्यान रखना है कि गैस की फ्लेम जो है वो मीडियम ही हो। ऐसे ही एक एक करके हम इसमें सारी टिक्की ऐड कर देंगे और मीडियम फ्लेम पर हम इन्हें एकदम गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे। तो ऐसे ही हम हल्का हल्का ऊपर से तेल डालते रहेंगे। तो यहाँ पर जो है एक तरफ से थोड़ा सा पक चुकी है तो हम इसे पलट देंगे और दूसरी तरफ से भी इसे पका लेंगे। तो ऐसे हम इसे लगातार चलाते हुए गोल्डन ब्राउन और क्रिस्प होने तक पका लेंगे। तो आप देख सकते हैं रेसिपी बनाना बहुत ही आसान है और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती हैं। तो आप ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिए और कमेंट करके बताइए कि आपको ये रेसिपी कैसे लगी। और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिए, जिससे कि नई और मज़ेदार recipes के अपडेट आपको मिलते रहें। तो इन्हें मीडियम फ्लेम पर पकने में लगभग पाँच से सात मिनट तक का समय लगता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं लगभग पाँच मिनट बाद इनका कलर जो है पूरी तरीके से चेंज हो चुका है। अब हम इन्हें एक एक करके निकाल लेंगे और गर्मा गर्म सर्व करेंगे। आप इन आलू की टिक्कियों को चाय, टोमेटो सॉस या किसी भी चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं। खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेंगे। तो अगर आपको यह रेसिपी अच्छी लगी हो तो video को लाइक ज़रूर कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए।